Hello students, welcome to organic chemistry class. तो स्टूडेंट्स, हम डिस्कस कर रहे थे इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक Substitution Reaction के बारे में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं ओरिएंटेशन ऑफ the substituents. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं डी Deactivating groups के बारे में, जो कि मेटा डायरेक्टिंग सब्सटीट्यूएंट्स होते हैं। अगर हम प्रीवियस क्लास के बारे में थोड़ा सा रिवाइज करें तो हमने डिस्कस किया वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स के बारे में, जो कि एक्टिवेट करता था आपके बेंजीन रिंग को, यानी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बेंजीन रिंग में इंक्रीज करता था, जिसकी वजह से आपका इलेक्ट्रोफाइल यानी से फॉर नाइट्रो ग्रुप इस बेंजीन रिंग पे इजीली क्या करते थे, अटैक करते थे। यानी हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग के कंपैरिजन में जहाँ पे एक्टिवेटिंग ग्रुप या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अटैच होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई होती है और आ, आपके इलेक्ट्रॉन आपके जो इलेक्ट्रोफाइल है वो इजीली अटैक कर पाते हैं, इसलिए रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं। अगर हम एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम से समझना चाहेंगे तो से फॉर एग्जांपल ये आपका बेंजीन है, ये आपका टोलुइन है। यहाँ पे हमने कहा था कि टोलुइन जो है आपका मिथाइल ग्रुप जो है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। हमने हाइपर कंजुगेशन का आपको स्ट्रक्चर्स भी दिखाए थे और इसके बाद जब इसका एरिनियम आयन बनते हैं यहाँ पे, वो फर्दर स्टेबलाइज होते हैं। इस चीज़ को हमने डिस्कस किया था। तो देखिए, अगर हम बेंजीन रिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे ये रेट ऑफ रिएक्शन यहाँ पे देखिए ऐसे जा रहे हैं, इसका डायग्राम ऐसे, यानी हमें यहाँ से यहाँ तक का एक्टिवेशन एनर्जी देना पड़ेगा, यानी इतना एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी हमें ज़्यादा देना पड़ रहा है। लेकिन अगर इस बेंजीन रिंग के साथ कोई एक्टिवेटिंग ग्रुप ऐड हो जाते हैं या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जिसको हम कहते हैं वो अगर ऐड हो जाते हैं तो आर्थो और पैरा पोजीशन पे एक्टिवेशन एनर्जी इतनी ही ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि आर्थो और पोजीशन पे जो इसका एरिनियम आयन है, जो इसका इंटरमीडिएट है, वो हाईली स्टेबलाइज हो जाते हैं। जैसे एक रेजोनेंस फॉर्म में तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पहुँच जाते हैं because of electron donating effect of methyl group, ये इस पॉजिटिव, पॉजिटिव चार्ज को फर्दर स्टेबलाइज करते हैं और रेजोनेंस, इस रेजोनेंस फॉर्म को ये फर्दर स्टेबलाइज करते हैं। सिमिलरली अगर आर्थो पे अटैक करते हैं तब यहाँ पॉजिटिव चार्ज आते हैं और ये रेजोनेंस फॉर्म फर्दर स्टेबलाइज होते हैं, जिसकी वजह से आपके जो ट्रांजिशन स्टेट या आपका जो इंटरमीडिएट का जो एनर्जी लेवल है वो नीचे आ जाते हैं, कम हो जाते हैं। अब इसमें एनर्जी गैप कम हो गया और रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, फिर एक्टिवेशन एनर्जी कम होगा तो रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो जाएगा। सिमिलरली अगर हम मेटा पोजीशन पर अटैक करते हैं और रेजोनेंस तो उसमें भी होते हैं, एरेनियम आयन थोड़ा सा स्टेबलाइज हो जाते हैं, लेकिन उसमें उतना स्टेबलाइज नहीं हो पाते हैं जितना आपके आर्थो और पैरा पोजीशन पे हो रहा था। लेकिन फिर भी rate of reaction as compare to benzene क्या होता है, थोड़ा सा हाई होता है। क्यों होता है? कम से कम इसमें थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग पे तो आ रहा है ना, इसमें तो कोई ऐसा ग्रुप नहीं था जो कि बेंजीन रिंग पे electron donating group, benzene ring पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को क्या करें, इंक्रीज करें। तो रेट ऑफ रिएक्शन हमेशा फास्ट किसका होगा, आर्थो और पैरा सब्सटीट्यूटेड का, फिर इसके बाद मेटा पे, फिर इसके बाद लास्ट में बेंजीन आएगा। तो इस चीज़ को हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। ये था इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स के बारे में जो कि आपके बेंजीन रिंग को एक्टिवेट करते थे। तो आज हम डिस्कस करेंगे Deactivating groups के बारे में, यानी वो डीएक्टिवेटिंग, डीएक्टिवेटिंग से आपको समझना, समझ में आना चाहिए कि ये बेंजीन रिंग से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को क्या कर रहे हैं, ले रहे हैं, यानी एक्टिवेटिंग का अपोजिट वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे रहे थे, यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ले रहे हैं, जिसकी वजह से अब वो इजीली इलेक्ट्रोफाइल उस बेंजीन रिंग पे अटैक नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा फिर एज कंपेयर टू, अब हम कंपैरिजन करेंगे with benzene, as compare to benzene क्या हो जाएगा, rate of reaction further slow हो जाएगा, क्योंकि उसने बेंजीन रिंग के आपके एरोमेटिक कंपाउंड्स है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ कर दिया, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम, रेट ऑफ रिएक्शन भी कम। से फॉर एग्जांपल आपका नाइट्रोबेंजीन का अगर हम एग्जांपल लेते हैं तो ये देखो one lakh times less reactive than benzene, इतना इसका स्लो होता है। अगर आप नाइट्रेशन करते हैं बेंजीन रिंग का एक नॉर्मल कंडीशन पे, तो यहाँ पे आपको बहुत सारा कंडीशन, आपको कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड के अलावा 100 डिग्री सेल्सियस तक आपको टेम्परेचर बढ़ाना पड़ता है, यानी यहाँ हार्श कंडीशन आपको एडजस्ट करना पड़ता है, तभी यहाँ पे आपके मेटा पैरा और ऑर्थो पोजीशन पे यहाँ पे सब्सटीट्यूएंट आ जाते हैं। ठीक है, अब हम अगर इसके रिएक्शन को देखते हैं तो यहाँ पे आर्थो सिक्स परसेंट है, मेटा देखिए 93% है और पैरा देखिए 0.7% देखिए। ठीक है, तो ऐसा क्यों हो रहा होगा, अब आ, हम इसके मैकेनिज्म को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ इसका मतलब जो Deactivating ग्रुप है या इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो आपके इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को कौन सी पोजीशन पर डायरेक्ट कर रहे हैं? मैक्सिमम मेटा पोजीशन पर डायरेक्ट कर रहे हैं। इसलिए Deactivating ग्रुप को हम मेटा डायरेक्टिंग सब्सटीट्यूएंट्स भी कहते हैं। अब क्यों करते हैं ये इस पोजीशन पे, इसको हम थोड़ा अभी डिस्कस करते हैं। से फॉर एग्जांपल आपका ये नाइट्रोबेंजीन है, ठीक है, ये नाइट्रोबेंजीन है। अगर हम इसका स्ट्रक्चर ऐसे ड्रॉ करेंगे तो डबल बॉन्ड ओ, ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव, और यहाँ पॉजिटिव आएगा, ठीक है, क्योंकि इसका लोन पेयर यूज हुआ है, ठीक। अब यहाँ अगर ये <laughs> इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर रहा है, अगर इसका हम रेजोनेंस फॉर्म यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, ठीक है, यहाँ पहले हम रेजोनेंस की बात करते हैं, तो कैसे जाएगा इसका एक्सपेक्टेड जो कैनोनिकल फॉर्म होगा वो ऐसा होगा। एन पे क्या चार्ज आएगा, पॉजिटिव रह जाएगा क्योंकि डबल बॉन्ड तो, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा इसको काटना पड़ेगा, ये बॉन्ड तो टूट जाएगा। फिर यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ पे ओ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, इस ओ पे भी नेगेटिव चार्ज आएगा, है कि नहीं। यहाँ से इलेक्ट्रॉन चला गया, यहाँ पॉजिटिव चार्ज, मीन्स आर्थो पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हुआ, कम हुआ। अब नेक्स्ट क्या पॉसिबिलिटी है, यहाँ से यहाँ चला जाएगा ये, तो एक और रेजोनेंस फॉर्म यहाँ बनेगा। कैसे बनेगा, डबल बॉन्ड एन है, यहाँ बाकी सेम रहेगा, ठीक। अब यहाँ पे आपका बॉन्ड बनेगा और पॉजिटिव चार्ज कहाँ आएगा, यहाँ आएगा और यहाँ पे, ठीक। और क्या बन सकते हैं इसमें, यानी इसने पैरा पोजीशन से भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ले गया, ये यहाँ से यहाँ आ सकते हैं। डबल बॉन्ड एन है, <clears throat> ओ पे नेगेटिव चार्ज है, ओ पे नेगेटिव चार्ज है, तो यहाँ आप डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है, पॉजिटिव चार्ज फिर से आर्थो पोजीशन पे पहुँच गया। और सेकंड में क्या हो जाएगा, और लास्ट वाले रेजोनेंस फॉर्म में ये कहाँ चला जाएगा, ये यहाँ से यहाँ आएगा, ये यहाँ से यहाँ आएगा, तो क्या होगा, यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ भी डबल बॉन्ड है, अब बनेगा डबल बॉन्ड यहाँ पे, यहाँ पॉजिटिव चार्ज रहेगा, हाँ। तो यहाँ नाइट्रोजन ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, अब हम यहाँ रखेंगे इसको डबल बॉन्ड ओ और अब पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे। अब देखिए इस स्ट्रक्चर में आप इसके रेजोनेंस फॉर्म में देखिए कि ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, जब ये रेजोनेंस शो करते हैं तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कौन से पोजीशन पे कम हो रही है, आर्थो पोजीशन पे, पैरा पोजीशन पे और फिर से आर्थो पोजीशन पे, यानी मेटा पे इसका असर इतना नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है बिकॉज ऑफ रेजोनेंस। यहाँ पे याद रखना, बिकॉज ऑफ रेजोनेंस आर्थो और पैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो जाते हैं, लेकिन आपका मेटा पोजीशन अनअफेक्टेड रहते हैं। अब हम कंपैरिजन में कह सकते हैं कि मेटा पोजीशन पे electron density as compare to ortho and para position क्या होगा, हाई होगा, अगर इस बेंजीन रिंग के साथ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच होगा। ये हो गया रेजोनेंस का। दूसरा यहाँ पे है, देखो पॉजिटिव चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, इंडक्टिव इफेक्ट जिसको हम कहते हैं, माइनस आई इफेक्ट दिखाएगा, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस बेंजीन रिंग से बाहर चला जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और कम हो जाएगा। यानी यहाँ पे रेजोनेंस की वजह से भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो रही है और आपके इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो रही है। तो इसलिए यहाँ पे अब अल-, हम बहुत सारा इतना ज़बरदस्ती करेंगे, हाई कन-, हार्श कंडीशन बनाएंगे, तो इलेक्ट्रोफाइल कहाँ जाना चाहेगा, जहाँ पे इसको थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दिखे, तो कहाँ दिख रहा है उसको, या तो इन मेटा पोजीशंस पे ही दिख रहा है, क्योंकि आर्थो पे तो खुद बिल्कुल ख़त्म हो गया है because of electron withdrawing effect. तो इसलिए, आ, आपका नाइट्रो ग्रुप या इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स आपके इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को डायरेक्ट करते हैं मेटा पोजीशन पे। एक चीज़ यहाँ ख्याल रखना है कि नाइट्रो ग्रुप या इलेक्ट्रॉन, अ, विड्रॉइंग ग्रुप आपके मेटा पोजीशन को एक्टिवेट नहीं करते हैं, ये याद रखना। वहाँ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप आर्थो और पैरा को एक्टिवेट कर रहे थे, वहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा रहे हैं, ये इसको एक्टिवेट नहीं करते हैं। लेकिन as compare to ortho and para position, हाँ, क्या होता है, इस पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई होती है। क्यों? क्योंकि ये आर्थो और पैरा पोजीशन को डीएक्टिवेट करते हैं। ठीक, electron donating group ortho and para को एक्टिवेट करते हैं, electron withdrawing group ortho and para position को डीएक्टिवेट करते हैं, बस इतना है। इसलिए वो कहाँ जाना जाते हैं, इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल मेटा पोजीशन पे। इसलिए मेटा सब्स्टिट्यूटेड नाइट्रोबेंजीन हमें हाई कंसंट्रेशन में मिलते हैं। तो हम ऐसे दिखा सकते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप देखा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप देखा, सब में जो इफेक्टेड पोजीशन कहाँ पे है, आर्थो और पैरा पोजीशन पे है। ठीक, अगर हम, अ, डोनेटिंग ग्रुप, अ, यहाँ पे अटैच करते हैं बेंजीन रिंग पे, तो आर्थो और पैरा पोजीशन एक्टिवेट हो जाते हैं, बस इतना याद रखो। अगर विड्रॉइंग ग्रुप लगाते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जैसे नाइट्रो, तो वो आर्थो एंड पैरा पोजीशन को डीएक्टिवेट करते हैं, बस आप इतना याद रखो। इसलिए आप वो ओरिएंट करेगा इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को आर्थो सॉरी मेटा पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप और ortho and para position by electron donating groups. ठीक, तो हमने अभी इस चीज़ को हमने अभी पढ़ा कि नाइट्रो ग्रुप जो होते हैं वो स्ट्रांगली डीएक्टिवेट करते हैं आर्थो एंड पैरा पोजीशन को, इसलिए वो कहाँ पे आते हैं आपके मेटा पोजीशन पे। और सेकेंडली इसका जो इंडक्टिव इफेक्ट है प्लस जो नाइट्रोजन पे प्लस चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन को फर्दर अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं और माइनस आई इफेक्ट की वजह से अब ये इलेक्ट्रॉन इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग में कम हो जाती है और वो डीएक्टिवेट हो जाती है। इस चीज़ को हमने अभी डिस्कस किया। अब हम यहाँ इसके बाद चलो हमने देखा ये आर्थो एंड पैरा पोजीशन को डीएक्टिवेट करा। अब हम देखते हैं अगर हमने इलेक्ट्रोफाइल को आपके कौन सी पोजीशन पे आर्थो पे अटैक करते हैं, ठीक है, आर्थो पे अगर हम अटैक करते हैं तो क्या होते हैं, आर्थो पे अटैक करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, आर्थो पे इस तरह से अटैक हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल आ गया, इस पोजीशन पे आर्थो पोजीशन पे आ गया, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ चला जाएगा, इस इस पे। अब पॉजिटिव चार्ज कहाँ आएगा, फिर यहाँ पे आएगा, है ना। तो इसके और एक रेजोनेंस फॉर्म कैसे बन सकते हैं, यहाँ से यहाँ जाएगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा, फिर ये यहाँ से यहाँ जाएगा तो एक पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा। तीन रेजोनेंस फॉर्म बन रहे हैं, यानी इसका जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स या जो एरिनियम आयन कॉम्प्लेक्स था उसमें तीन रेजोनेंस फॉर्म बन रहे हैं। उस रेजोनेंस फॉर्म में से भी अगर हम इस वाले को देखेंगे, जो पहला वाला जो इसका रेजोनेंस फॉर्म है इसको देखेंगे तो दो पॉजिटिव चार्ज आपस में एक दूसरे के अपोजिट में आ रहे हैं, एक दूसरे के पास में आ रहे हैं, ठीक है ना। तो लाइक चार्ज क्या, लाइक चार्ज क्या करते हैं, रिपल करते हैं। दो पॉजिटिव चार्ज इसको क्या करेगा, स्ट्रांगली रिपल करेगा। जब स्ट्रांगली रिपल करेंगे तो ये वाला जो रेजोनेंस फॉर्म है वो क्या हो जाएगा, हाईली डिस्टेबलाइज हो जाएगा, और जिसकी वजह से आपका जो इरीनियम आयन का जो रेजोनेंस आप दिखा रहे हैं उसमें उसमें एक इसकी वजह से डिस्टेबिलिटी आ जाएगी इस पॉजिटिव चार्ज एडजेसेंट टू इस पॉजिटिव चार्ज की होने की वजह से ये रेजोनेंस फॉर्म डिस्टेबलाइज हो जाएगा। जब ये कब होता है, जब ये आर्थो पे अटैक करते हैं। एक चीज़, अगर ये पैरा पे अटैक करते हैं तो क्या कोई इफेक्ट, ये से फॉर एग्जाम्पल पैरा पे ऐसे अटैच हो गया तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा ना, यहाँ से यहाँ इलेक्ट्रॉन चला गया तो इस पोजीशन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा आएगा फिर यहाँ से यहाँ इलेक्ट्रॉन ऐसे शिफ्ट चल हो जाएगा, फिर से वही कंडीशन पहला वाला, इसमें सेकंड रेजोनेंस फॉर्म में पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे के अपोजिट में आ रहे हैं, ठीक है।
तो एक अब क्या होगा, ये वाला जो रेजोनेंस फॉर्म हाईली अनस्टेबलाइज हो जाएगा, है ना, हाईली अनस्टेबलाइज हो जाएगा। तो ये रेजोनेंस फॉर्म हमारा इसकी वजह से क्या हो रहा है, अनस्टेबल हो रहा है, यहाँ पे इसकी वजह से अनस्टेबल हो रहा था। Totally reverse of electron donating group वाला, यहाँ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में क्या हो रहा था, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसको देख के इस वाले पॉजिटिव चार्ज को स्टेबलाइज कर रहा था, यहाँ पर भी स्टेबलाइज कर रहा था, लेकिन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इसको क्या कर रहे हैं, डिस्टेबलाइज कर रहा है। तो अगर हम ऐसे दिखाएंगे, अगर हम इसका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम बनाते हैं तो यहाँ अब ये इसका इंटरमीडिएट का एनर्जी हाई हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये डिस्टेबलाइज हो रहा है, जिसकी वजह से हमें हाई एक्टिवेशन एनर्जी देना पड़ेगा। जब हाई एक्टिवेशन एनर्जी देना पड़ेगा तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। ठीक है, तो इस चीज़ को हम यहाँ देख सकते हैं। अगर एज कंपेयर टू, अगर यहाँ पे तो आर्थो और पैरा पे अटैक करते हैं तो एक ऐसा कंडीशन आते हैं जहाँ पे आपका इरीनियम आयन डिस्टेबलाइज होते हैं। लेकिन अगर मेटा पे अटैक करते हैं तो क्या ऐसा सिचुएशन आता है, मेटा पे अटैक किया तो से इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ चला गया तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा, फिर ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा, तो यहाँ से यहाँ चला जाएगा तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा। तो दो पॉजिटिव चार्ज जब मेटा पे अटैक करते हैं वो एक दूसरे के काउंटर में नहीं आते हैं, दो एक दूसरे के अपोजिट में नहीं आते, दो पॉजिटिव चार्ज हमेशा दूर दूर रहते हैं एज कंपेयर टू आपके meta sorry ortho and para position पे जब इसने अटैक किया था। तो एज कंपेयर टू हम बोलेंगे आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे जब नाइट्रो ग्रुप अटैक करते हैं तो as compare to this two ortho and para, ये जो मेटा पोजीशन वाला क्या है, थोड़ा स्टेबलाइज है, इसका जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स है, जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स बना है वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, स्टेबलाइज हो जाएगा as compare to ortho and para position पे। तो इसलिए कुछ ना सही तो ये कहाँ अटैक करेगा, आपका इलेक्ट्रोफाइल थोड़ा सा यहाँ पे स्टेबल है वहाँ अटैक करेगा। लेकिन हमेशा अभी अभी भी आपको याद रखना एज कंपेयर टू बेंजीन ये थोड़ा सा क्या है, अनस्टेबल है, ठीक है ना। इसलिए रेट ऑफ रिएक्शन बेंजीन के कंपैरिजन में बहुत ही बहुत ही स्लो होता है, इस चीज़ को आपको याद रखना है। ये और बेंजीन रिंग को एक्टिवेट नहीं करते बल्कि क्या करते हैं, डीएक्टिवेट करते हैं। और कोई दूसरा हम एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि आपका ये वाला है ना, यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप इसके साथ अटैच है, कार्बोनिल ग्रुप यहाँ से यहाँ चला जाएगा तो कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो इसका एक रेजोनेंस फॉर्म में फिर से ये पार्शियल पॉजिटिव चार्ज और ये पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे के अपोजिट में आएगा, ये हाईली अनफेवरेबल है और ये हाईली अनस्टेबलाइज कर देगा, फिर से रेट ऑफ रिएक्शन स्लो हो जाएगा। इसके अपोजिट में अगर हम ऐसे देखेंगे मेटा पोजीशन पे आता तो कहाँ जाता? तो ये मेटा पोजीशन पे आता तो ये पॉजिटिव चार्ज कहाँ आ रहे हैं? ये जो सॉरी ये जो पॉजिटिव चार्ज आ रहे हैं इसके अपोजिट में नहीं आ रहे हैं, ये दूर दूर है, सेपरेट है, ठीक है ना। इसलिए यहाँ मेटा पोजीशन पे ऐसा कोई असर या ऐसा कोई इफेक्ट नहीं आ रहे हैं, ठीक। और जो पॉजिटिव चार्ज है यहाँ इस पोजीशन और इस पोजीशन पे डीलोकलाइज हो रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज यहाँ डीलोकलाइज हो रहा है, यहाँ डीलोकलाइज हो रहा है और यहाँ डीलोकलाइज हो रहा है। तो इससे यहाँ हमें पता चल रहा है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एक तो आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे हाईली डिक्रीज हुआ था और अटैक करने के बाद भी एक ऐसा रेजोनेंस फॉर्म बनाते हैं जो इसके रेजोनेंस स्ट्रक्चर को अनस्टेबलाइज करते हैं। तो क्यों अनस्टेबलाइज की तरफ जाना चाहेगा? इससे बेहतर जो थोड़ा स्टेबलाइज है उस पर ही वो उसी को ही फॉलो करने की कोशिश करेगा, इसलिए वो मेटा पे क्या करते हैं, अटैक करते हैं, ठीक। ये तो सिंपल सा आपको बस इतना याद रखना है। अगर हम एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम देखते हैं तो बेंजीन में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है इसके कंपैरिजन में, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग से ले जा रहा है, तो यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन इतना थोड़ा सा फास्ट होगा इसके कंपैरिजन में। क्यों? एक्टिवेशन एनर्जी, यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी इतना है, देखिए। अब इसका जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनते हैं वो हाईली डिस्टेबलाइज हो रहा है, है ना, बिकॉज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ही कम हो रहा है, नाइट्रो ग्रुप और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम कर रहे हैं। आपके एरीनियम आयन में भी तो पॉजिटिव चार्ज होते हैं, दो पॉजिटिव चार्ज आ रहे हैं, तो इसलिए इसका एक्टिवेशन एनर्जी इतना बढ़ रहे हैं। और आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे दो पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे के जस्ट अपोजिट में आते हैं तो हाईली अनस्टेबल हो जाते हैं। देखो एक्टिवेशन एनर्जी इसमें और बढ़ रहे हैं, तो रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट किस में होगा, इसमें होगा, इसके बाद इसमें होगा, इसके बाद आर्थो एंड पैरा वाले पे होगा। तो इस तरीके से भी आप यहाँ पे इसको देख सकते हैं। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज कम से कम और कोई डी एक ही पॉजिटिव चार्ज है, इसको और डीएक्टिवेट करने वाला तो है नहीं। यहाँ देखो, यहाँ जो पॉजिटिव चार्ज है मेटा सॉरी यहाँ पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे है, नाइट्रो ग्रुप के पे भी पॉजिटिव चार्ज है, तो इसलिए वो हाईली डिस्टेबलाइज हो जाते हैं। यहाँ पॉजिटिव चार्ज नाइट्रो के पॉजिटिव चार्ज के जैसा अपोजिट आते हैं और डिस्टेबलाइज हो जाते हैं, इसलिए रेट ऑफ रिएक्शन इनमें क्या हो जाते हैं, स्लो हो जाते हैं। अब हम कौन से ग्रुप हम बोलेंगे Meta Directors या Deactivating groups. अभी तक हमने डोनेटिंग ग्रुप्स में क्या था, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन थे और मिथाइल ग्रुप थे, है ना। Methyl group because of hyper conjugation या, या प्लस आई इफेक्ट की वजह से था इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स, है ना। इनमें क्या होगा फिर, कोई लोन पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, या जो एटम का आपके एरोमेटिक कंपाउंड के रिंग के साथ डायरेक्टली लिंक है, उस पर कोई पॉजिटिव चार्ज होगा, हम ऐसा बोल सकते हैं। जैसे आपका नाइट्रो ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, आपका सल्फोनिक ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, यहाँ से यहाँ जाएगा, यहाँ से यहाँ चला जा सकते हैं, तो electron high electron withdrawing group हो गया, जैसे इस टाइप का एग्जाम्पल है। तो इस टाइप के एग्जाम्पल में आपको अगर कोई सब्स्टिट्यूएंट इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करवाना है तो आपको हमेशा कौन कहाँ पे किस पोजीशन पे आपका अटैक कराना है, कौन से पोजीशन पे डायरेक्ट करेगा, मेटा पोजीशन पे, तो आपको सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे और यहाँ पे कराना है। साइनो भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, यहाँ से ऐसे विड्रॉ करके ले जाएगा, ठीक है, इस तरह से यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ रहे हैं। यहाँ आपका कीटोनिक ग्रुप या aldehyde group electron withdrawing group है, ठीक है, देखिए ऐसा कोई इसका एक पॉजिटिव चार्ज फिर से यहाँ बन रहा है। आपका ईस्टर भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ऐसे ले जाएगा, ठीक। आपका जैसे क्वाटरनरी अमोनियम आयन जो है पॉजिटिव चार्ज है नाइट्रोजन पे, कोई लोन पेयर नहीं है। अगर एक आर नहीं होता तो ये डोनेटिंग होता, अब एक आर आने की वजह से क्या बन गया, आ, अब ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप बन गया। अगर ये टर्शरी होता, क्वाटरनरी होता तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता है, ठीक है। इस तरह से आप पता कर सकते हैं। अब हेलोजेंस को हम क्या कह सकते हैं, हेलोजेंस क्या है, देखो हेलोजेंस अगर हम इसका इलेक्ट्रोनेगेटिव नेगेटिविटी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, यानी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेगा, जिसकी वजह से आपका जो बेंजीन रिंग है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा, है ना। जब डीएक्टिवेट हो जाएगा तो ये क्या करना चाहिए, मेटा पोजीशन पे डायरेक्ट करना चाहिए चाहिए आपके इनकमिंग क्या इलेक्ट्रोफाइल को, लेकिन ऐसा नहीं करते हैं, ये आर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है। क्यों है? Because इसके पास जो नॉन बॉन्ड बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को रिंग को डोनेट करते हैं थ्रू पाई बॉन्डिंग या थ्रू रेजोनेंस डोनेशन, तो इसलिए ये आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे जाते हैं। से फॉर एग्जांपल हम अगर ऐसे देखेंगे ना, अगर हम ऐसे एक ही स्ट्रक्चर बना के दिखाऊंगा आपको, यहाँ क्लोरीन है फॉर एग्जांपल, आपका क्लोरीन है, ये है, तीन नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स है इसके पास, है कि नहीं। ये इसके साथ इस तरह से रेजोनेंस दिखा सकते हैं, हालांकि इतना इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं होता है क्योंकि पी ऑर्बिटल आपके क्लोरीन का और आपके कार्बन का जो है वो इतना एनर्जी कंपेरेबल नहीं होते, इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं होते हैं, फिर भी थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग की तरफ क्या हो जाते हैं, रिंग की तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी शिफ्ट हो जाते हैं। तो यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, सी एल पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और यहाँ आप नेगेटिव चार्ज आएगा, है ना, इस तरह से। इसके बाद ये नेगेटिव चार्ज ऐसे जाएगा, ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा, तो क्या बनेगा इसका एक रेजोनेंस फॉर्म, यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ पे अब नेगेटिव आएगा, यहाँ इस तरह से, ये इस तरह का हमने बहुत बार किया है, ठीक है। तो मैं कहने का मतलब ये है कि आर्थो और पैरा पोजीशन पे क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा देते हैं, इसको हम क्लोरीन, क्लोरोनियम आयन कहते हैं, ठीक है। इस तरह से क्लोरोनियम आयन बन जाते हैं। अब इसमें दो चीज़ें एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहा है। आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग करेक्टर किसकी वजह से, इसकी हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव नेगेटिविटी की वजह से electron withdrawing group electron density को क्या कर रहे हैं, रिंग से बाहर ले रहे हैं। और हाईली ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स है, आपको पता है हेलोजेंस, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत कम करते हैं। लेकिन दूसरा इसके अपोजिट में और एक हो रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट हो रहा है, किसका, बिकॉज ऑफ रेजोनेंस की वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थोड़ा सा आपके रिंग की तरफ शिफ्ट होते हैं। याद रखना इतना इफेक्टिवली ओवरलैप नहीं होते हैं, तो इतना इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे नहीं आते, इसलिए ये एक्चुअली डीएक्टिवेटर Deactivating ग्रुप ही है। कौन, halogens as compare to benzene, यहाँ ये डीएक्टिवेट हो जाते हैं। लेकिन because of this non bonding electron की डोनेशन की वजह से टुवर्ड्स the ring ये आर्थो एंड पैरा पे ही सब्सटीट्यूएंट्स आ जाते हैं। बस इतना याद रखो आप। अब यहाँ अगर हम फिर से नाइट्रेशन करते हैं तो यहाँ आर्थो पे 35 परसेंट, मेटा पे देखो एक ही परसेंट, पैरा पे 64 परसेंट, ठीक है। एक चीज़ तो हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, आ, कौन से पोजीशन पे, आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। और एक इफेक्ट क्या होगा, जब अगर आर्थो पे अटैक करेंगे तो क्या होगा, पैरा पे अटैक करेंगे तो क्या होगा। यहाँ पे आर्थो पोजीशन पे अटैक किया, इसको हम यहाँ थोड़ा सा एक कैसे दिखाएंगे। आर्थो पे अगर अटैक करते हैं, ठीक है, आपका से क्लोरीन यहाँ पे था, अब यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोफाइल आएगा, से कोई भी इलेक्ट्रोफाइल हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं, नाइट्रो ग्रुप से फॉर एग्जांपल, है ना। यहाँ से ये इस पर अटैक करेगा, ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा, तो क्या होगा इसका स्ट्रक्चर, जो एरिनियम या सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनेगा वो कैसा बनेगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोफाइल ऐड हुआ होगा, यहाँ पे ये, ठीक है, और यहाँ पे आपका क्लोरीन है, इसके साथ क्या है, नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स है इसके। अब ये नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स इसको क्या करेगा, स्टेबलाइज करेगा कि डिस्टेबलाइज करेगा इस पॉजिटिव चार्ज को। ये इस पॉजिटिव चार्ज को क्या करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं, इसको दे देते हैं अपने दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे क्या आएगा, जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन जब इस पे आते हैं तो यहाँ डबल बॉन्ड सी एल यहाँ पॉजिटिव चार्ज क्लोरोनियम आयन बनेगा, ब्रोमीन होगा तो ब्रोमोनियम आयन बनेगा, तो यहाँ पे यहाँ पे आएगा आपका इलेक्ट्रोफाइल। देखो तो ये वाला जो आपका सिग्मा कॉम्प्लेक्स है वो थोड़ा स्टेबलाइज हो जाता है, because यहाँ इस पॉजिटिव चार्ज को इसके नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन ने क्या किया, स्टेबलाइज किया। इसीलिए इलेक्ट्रोफाइल कहाँ जाना चाहेगा, आर्थो पोजीशन पे। आर्थो पोजीशन पे थोड़ा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भी हाई था और अटैक करने के बाद भी इसका जो एरेनियम कॉम्प्लेक्स है या आपका सिग्मा कॉम्प्लेक्स है वो क्या हो जाते हैं, स्टेबलाइज हो जाते हैं। लेकिन इसके अपोजिट में अगर हम ऐसे करते हैं, इसके पैरा पोजीशन पे भी यही होगा, आप इसको ट्राई कीजिएगा। अब मेटा पे हम अगर अटैक करते हैं तो क्या होगा, मेटा पे अटैक करेंगे तो से फॉर एग्जांपल फिर से यही है, यहाँ पे हमारा क्या है, आपका क्लोरीन है फॉर एग्जांपल, है ना, और मेटा पोजीशन पे अटैक करते हैं। मेटा पोजीशन कौन सा हुआ, यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोफाइल है, ये आपका मेटा पोजीशन है, ठीक है ना। यहाँ अटैक करते हैं ऐसे, यहाँ से ये आपका यहाँ सॉरी यहाँ अटैक कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आएगा, तो यहाँ क्या क्या होगा, आपका क्लोरीन है, यहाँ आपका डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ पे अटैक कर रहे हैं, यहाँ पे मेटा पोजीशन पे, तो आर्थो पे आपका सॉरी पैरा पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और आपका इलेक्ट्रोफाइल यहाँ आएगा, ठीक। इसके बाद ये यहाँ चला जाएगा तो इसका एक रेजोनेंस फॉर्म क्या बनेगा, क्लोरीन यहाँ पे है, डबल बॉन्ड यहाँ पे है, अब पॉजिटिव चार्ज यहाँ चला गया और डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, है ना। यहाँ पे तो आपका इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोफाइल है। फिर इसका एक और रेजोनेंस फॉर्म कहाँ जाएगा, यहाँ से यहाँ चला जाएगा, यहाँ से यहाँ चला जाएगा। फिर आपका यहाँ पे क्या है, क्लोरीन है और यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोफाइल है और यहाँ से यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, पॉजिटिव चार्ज अब यहाँ आ गया, यहाँ डबल बॉन्ड है, बस ये वाला कंडीशन आप देखिए। अब यहाँ अच्छे से देखिए, इस पॉजिटिव चार्ज को अगर आर्थो और पैरा पे अटैक करते थे तो इसके क्लोरीन के नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन इसको स्टेबलाइज कर रहे थे, लेकिन अगर मेटा पे अटैक करते हैं तो कोई भी ऐसा सिचुएशन नहीं आ पाते हैं जहाँ पे आपका क्लोरीन का या आपके हेलोजन का नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन इसको स्टेबलाइज करे। तो इसलिए कहाँ जाना चाहेगा आपका इलेक्ट्रोफाइल, कहाँ जाना चाहेगा, आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे, क्योंकि वहाँ पे उस, उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भी हाई है और दूसरा इसका जो एरेनियम आयन है या सिग्मा कॉम्प्लेक्स जो बनता है वो थोड़ा सा स्टेबलाइज हो जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे नो ब्रोमोनियम आयन, यानी यहाँ पे कोई ब्रोमोनियम आयन नहीं बनते हैं। यहाँ ब्रोमोनियम आयन बनते हैं, जैसे हमने क्लोरी क्लोरोनियम की बात की, यहाँ पे क्लोरोनियम आयन बनते हैं। तो इस तरह से आ, याद रखना halogens although they are deactivating group as compare to benzene, ये क्या है, आ, बहुत ही रेट ऑफ रिएक्शन बहुत ही स्लो होता है as compare to benzene, deactivating है। लेकिन because of ये आ, इनकी वजह से जो है because of these effect, एक तो यहाँ पे हेलोनियम टाइप के केटाइन बनते हैं और दूसरा because of non bonding electron density ortho and para position पे शिफ्ट हो जाते हैं, इसलिए आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे ये डायरेक्ट करते हैं, although these are deactivating groups. Deactivating क्यों? एज कंपेयर टू बेंजीन, क्योंकि हमारा रेफरेंस क्या है, benzene. Energy energy profile diagram से आप सीधे समझ सकते हैं। बेंजीन देखिए, इसमें एक्टिवेशन एनर्जी इतना चाहिए, है ना। यहाँ इसका जो एरेनियम आयन है थोड़ा सा डिस्टेबलाइज हो रहा है, है ना, because of this electron withdrawing character of halogen. इसके बाद मेटा पोजीशन पे और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट, है ना, क्योंकि थोड़ा सा ये क्यों है यहाँ बीच में, because थोड़ा सा as compare to meta position ये थोड़ा सा स्टेबलाइज है, तो इसलिए रेट ऑफ रिएक्शन बेंजीन में फास्ट होगा। इसके बाद ortho and para substituted chlorobenzene में होगा, फिर इसके बाद मेटा पोजीशन वाले क्लोरोबेंजीन पे होगा। तो हमेशा याद रखना इस चीज़ को। तो हम लास्ट में सम अप ही करते हैं। अभी तक हमने देखा कि एक डायरेक्टिंग ग्रुप होता है, एक विड्रॉइंग ग्रुप होता है, ना। तो डायरेक्टिंग ग्रुप को थोड़ा हम यहाँ देखते हैं, जिनके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं, वो एक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं। They are pi donors इनको हम बोलते हैं, क्योंकि ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के साथ इन कंजुगेशन में चला जाते हैं। सिग्मा डोनर भी होते हैं, जैसे आपका अल्काइल ग्रुप है, है ना, या हाइपर कंजुगेशन होता है, या प्लस आई इफेक्ट होता है। आपके हेलोजन बीच में आते हैं, बफर जोन में समझो ये बीच में आ रहा है, है ना। अपना कैरेक्टर तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, लेकिन डायरेक्ट करते हैं आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे, इस चीज़ को आपको याद रखना। और जिनके पास इस तरह से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे होंगे बेंजीन रिंग के साथ, ये क्या होते हैं, मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं, because they are electron withdrawing character. ये सारा क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो स्टूडेंट्स आपको तो, अब थोड़ा सा आइडिया आया होगा कि अगर आपके पास कोई सब्सटीट्यूटेड बेंजीन है तो कौन सी पोजीशन पे जाएगा, वो आपको पहले पता करना पड़ेगा। क्या बेंजीन रिंग पे जो सब्सटीट्यूएंट है वो डोनेटिंग ग्रुप है तो आप सीधे अटैक करेंगे इलेक्ट्रोफाइल को आर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। अगर वो Deactivating ग्रुप है तो आप कहाँ रखेंगे इसको? मेटा पोजीशन पे, हाई कंसंट्रेशन मेटा पोजीशन पे ही आएगा। लेकिन आपको अगर हेलोजेंस आए तो याद रखना वो आर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है, although they are deactivating groups. तो थैंक यू वेरी मच।